अब बात करते हैं, factors, हमने बोला था, organism and its environment की बात करेंगे, तो factors की बात करो, कौन-कौन सा factor है, जो आपका effect करता है, organism के behavior को, तो क्या-क्या factor था, abiotic factor, abiotic मतलब जो factor जिन्दा नहीं है, ठीक है, इस पे भी एक सवाल आया हुआ है, तो कौन-कौन सा factors था भईया, abiotic factor, सबसे soil, और बाकी तुम्हारा other factors आ सकता है, ठीक है, सबसे जादा ecologically relevant factor कौन-कौन सा है, सबसे जादा ecologically relevant factor कौन-कौन सा है, तो temperature is the most influential environmental factor, बहुत सवाल आता है, इस पे, temperature is the most influential, सबसे जादा ecologically relevant factor जो है, वो temperature होता है, बहुत important सवाल आता है, ठीक है, यार रखीगा, temperature, अच्छा, water नहीं डाला, sorry, जो अधा water, ठीक है, temperature is the most ecological relevant factor, ठीक है, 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 temperature सबसे जादा ecologically relevant factor होता है, ठीक, temperature vary कर सकता है, seasonal variation हो सकता है, अलग-अलग तरह के variation हो सकते हैं, ठीक, तो कैसा-कैसा temperature हो सकता है, तो temperature varies seasonally on land, increases towards equator and decreases towards the poles, तो इसके लिए तुमको समझने में थोड़ा सा मदद चलेगा, एक जोगरफी की class का, ठीक है, थोड़ा सा basic जोगरफी की class कीजिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा, कि मैं किस चीज की बात कर रहा, तो माल लो, कि यह आपका प्रित्वी है, ठीक है अब इसमें, अब इसमें अलग-अलग region आता है, सबसे beach वाला जो region है, इसको हम कहते है, equator, beach में, that is, 0 degree पर, क्या कहते हैं इसको हम, इसको हम कहते है, equator, इसको हम कहते है, equator, ठीक है, अब, ऊपर जाओगे, ऊपर की तरफ, north की तरफ जाओगे, north की तरफ जाओगे, तो क्या दिखेगा आपको, this is called, north की तरफ जाओगे, तो क्या दिखेगा आपको, this is called, tropic of cancer, क्या कहते है इसको, tropic of, मैं ए mm the proper amount कैंसर ठीक है ठीग है जो बहुत अच्छी बात भात है इधर साउध की तुरफ थो क्या जाएotal Region साउध की तுरफ होगे टो क्या आजाए unfolding ट्रॉपिक ओफ क्याप्री कॉर ठीक है अच्छा उपर चले जाओ और उपर चले जाओ तो दो सर्किल दिखता है आपको अर्टिक सर्किल और यहां नीचे आ गया तो अंटार्टिक सर्किल तो लिखिए यह हो गया आपका अर्टिक सर्किल और यह नीचे हो गया आपका Antarctic ठीक है ठीक है clear है हमेशा याद रखना कि जब तुम equator से poles की तरफ जाओगे यह poles है ठीक है यह north pole हो गया और यह south pole हो गया तो जब तुम equator से poles की तरफ जाओगे जब तुम equator से poles की तरफ जाओगे तो क्या होगा temperature decrease करेगा temperature decrease करेगा और जब तुम height में altitude उपर जाओगे altitude भी जैसे उपर जाओगे पहाड पे जाता हो temperature decrease कर जाता है जब तुम altitude उपर जाओगे तो भी temperature decrease जब poreal से equator पे आऊगी तो temperature increase अब कुछ बात देख लेते हैं कुछ बात देख लेते हैं ये वाला ये वाला ये जो रीजन है इसको हम कहते है इसको हम कहते है ट्रॉपिकल रीजन क्या कहते है इसको हम कहते है यहाँ था क्या कहते है ट्रॉपिकल रीजन जहाँ पे सीजनल वेरियेशन कम होगा tropical region में seasonal variation कम होगा, क्या होता है क्या होता है ये वाला जो region इसको जो कहते है tropical ठीक है तो यहाँ जो है seasonal variation क्या होंगे ठीक है अच्छ ये वाला जो region है ये जो region है इन दोनों को हम Temperate region कहते है क्या कहते है Temperate region जहाँ पे temperature कम रहेगा तो ये region को हम क्या कहेंगे इस region को हम Temperate region कहेंगे ठीक और ये वाला जो region है देखो आयरॉनिक है हम उसको हरा कलर से तुंदरा region को हरा से मार कर रहे है ठीक है तो इसको हम कहते है तुंदरा है ना ये region जो है ये polar region हो जाएगा या तुंदरा region हो जाएगा जहाँ पे temperature जीरो के नीचे ही रहेगा जहाँ पे पर्माफोस है तो तुम देख रहा हो जब तुम पोल्स की तरफ जा रहे हो temperature कम हो रहा है जब तुम altitude पे उपर जा रहे हो तो temperature कम हो clear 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 बढ़ी ठीक है तो temperature varies seasonally on land towards equator and decreases towards both and increases from hills to plane ठीक है sub zero temperature भी हो सकता है और temperature 50 degree celsius भी हो सकता है और hydrothermal event में 100 degree celsius से जादा भी हो सकता है है ना ठीक है temperature physiological function को effect करता है body के metabolism को effect करता है गर्मी जादा है तुमारा metabolic rate बड़ जाएगा गर्मी कम है तुमारा metabolic rate कम हो जाएगा है ना यह होता है temperature तुमको fever हो जाता है तुमको fever होता है क्या होता है तुमारे enzymes denature हो जाते है तो temperature effect your metabolic rate and physiology ठीक है स्नो लेपट देखो भाई या हिमालिया में पाए जाता है इंशाटी लाइन है केरला में थोड़ी स्नो लेपट तुमको मिलेगा क्यों तो ठंडी जगा पर रहना है ठीक है तो इस तरह से तो बे on the basis of temperature हम लोग दो तरह के होते हम लोग मतलब organisms दो तरह के होते हैं एक को हम कहत है यूरी थर्मल यूरी थर्मल मितलब क्या हुआ यूरी थर्मल मतलब एनी और्गानिजम जैट कें टॉलरेट अ वाइड रेंज ऑफ टेंपरेचर अगर अ वाइड रेंज ऑफ टेंपरेचर कर सकता है बता तो इसको हम कहते हैं यूरी थर्मल तो यूरी थर्मल क्या हुआ can tolerate a wide range of temperature ठीक है can tolerate a wide range of temperature ठीक है stenothermal क्या हुआ they can tolerate only a narrow range of temperature तो जितने regulators होते है या जितने warm blooded organisms होते है जादा तर यूरी थर्मल होते है जैसे human beings यूरी थर्मल है ठीक है stenothermal मतलब क्या हुआ जो organism एक narrow range of temperature ही बदाज कर पाएंगे उसके beyond नहीं जा पाते जैसे frog stenothermal है तो इस तरह से इससे इसी तरह से यूरी थर्मल और stenothermal होता है clear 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 आगे बढ़ते है आगे बढ़ते है अब आप दो तीन पॉइंट्स लेको ठीक है effect of temperature on animals दो रूल पढ़ेंगे हैं एलेंस रूल और बर्गेमेंस रूल effect of temperature on animals ठीक है कैसे कैसे temperature से cope करने के लिए animals क्या क्या करते है सबसे पहला रूल है इसको हम कहते है एलेंस रूल सवाल आया हुआ है इस पे क्या कहता है एलेंस रूल बेटा क्या कहता है एलेंस रूल एलेंस रूल क्या कहता है मैमल्स के लिए स्पेसिफिकली है एलेंस रूल कहते हैं कि थंडी जगा पे एक्स्ट्रीमिटीज मतलब खुले पार्ट है ना जहां से हीट लॉस हो सकता है तो छोटे होंगे क्यूं ताकि हम हीट गंजर्व कर पाएं जैसे पोलर भीयर को देखोगे ना पोलर भीयर का कान देखना एक चुटू सा है ठीक है थाथी का कान देखो कितना बड़ा है तो थंडी जगा पे जो एक्स्ट्रीमिटीज है जैसे लिम्ज एर्स छोटे होंगे गरम जगा पर जो ए from colder climate have shorter years, just short years and limbs to minimize heat loss. heat loss को कम करने के लिए, heat loss को कम करने के लिए, जो organisms थंडी जगा में होते हैं, उनके क्या है, उनके कान छोटे होते हैं, और limbs छोटे होते हैं, ताकि heat loss preventable है. इसको हम कहते हैं, ellens rule. दूसरा, दूसरे कम कहते हैं, बर्गेमिन्स रूल, ये bird के लिए, बी से bird, बी से बर्गेमिन्स याद रखो, ठीक है? दूसरे कम कहते हैं, बर्गेमिन्स, बर्गेमिन्स रूल क्या बोलता है, बर्गेमिन्स रूल ये कहता है, कि birds, तो अगर तुम थंडी जगा जाओ, तो bird का size बड़ा है, penguins देखते हैं आपको, है न, अगर तुम गरम जगा पर जाओ, bird का size छोटा होगे, exception भी है इसका, ostrich इसका exception है, ठीक है? त mammals attain greater body size in cold region ठीक है, and lesser in warm region, अगेन ये perfectly true नहीं है, इसके exceptions है, ठीक है, in cold region and lesser in warm region, एक्जामपल इसका देख लो, penguins and hummingbird, बट इसके मैं 50 exception किना सकता हूँ, hummingbird गरम जगा पर फाए जाता है, ठीक है, reason ये है, reason इसके पीछे ये है, कि body का size बड़ा रहेगा, तो heat produce जादा होगा, metabolic rate जादा होगा, तो थंडी जगा में survival के chances बढ़ जाते हैं, बट अगर body का size कम होगा, तो heat produce कम होगा, तो थंडी जगा में survival के chances घड़ जाते हैं, तो इसलिए, समझ में आया, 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 क्लिर है, तो हम लिख सकते हैं, temperature is the most ecologically relevant factor, temperature is the most ecologically relevant factor, बहुत बढ़े, बहुत बढ़े, बहुत बढ़े, बहुत बढ़े, बहुत बढ़े, दूसरा कौन सा ecologically relevant factor था भया, पानी, फिर light की बात, तो पानी की बात करोगे, तो पानी कैसा हो सकता है, पानी में हम salt intake के हिसाब से पानी की quality को बाफ कर सकते हैं, fresh water हो सकता है, saline हो सकता है, तो productivity and distribution of plants is highly dependent on water, विल्कुल सही, desert plants and animals have a special adaptation for less amount of water, adaptation के भी हम बात बात में करेंगे हैं, कहां कहां adaptation कैसे कैसे है, उसकी बात अभी हम थोड़े दिर बात करें, ठीक है, सवाल अभी यहां पे आता है, यह pyq है, ठीक है, यह pyq है, सवाल आया हुआ था, क्या, ध्यान रखना है, inland water की salinity 5% चे कम होती है, ठीक है, समंदर 30-35, hypersaline lagoon की greater than 100 होता है, यह important है, this is very important, तो अगर पूछे salinity सबसे जादा किसकी होगी, salinity सबसे जादा किसकी होगी, hypersaline lagoon, lagoon backwater होता है, समंदर का पानी, जो कुछ अंदर आ जाता है, और evaporation की वए से उड़ता जाता है, और वहां पे salt का accumulation जादा हो जाता है, इसको हम lagoon कहते हैं, hypersaline lagoon, ठीक है, तो lagoon में सबसे जादा salinity होगी, सबसे जादा नमक होगा, ठीक है, समझ में आया, saloon में, lagoon में सबसे जादा नमक होगा, ठीक है, तो दो तरह के और ग्यानिजम है, अगर salinity बदास कर रहा है, तो steno heiline, अगर wide range of salinity बदास कर रहा है, तो uri heiline, तो अगर narrow range of salinity बदास कर रहा है, तो steno heiline, अगर wide range of salinity बदास कर रहा है, तो uri heiline, अगर different salinity है, wide range of salinity बदास कर रहा है, तो uri heiline, अगर different range of salinity बदास नहीं कर पा रहा है, तो stenohaline, example आता है, इसका example लिखो stenohaline का shark shark बरदास नहीं कर पाता ठीक है, uriheline का example लिखो salmon musli salmon musli fresh water में भी जाती है ठीक है, इन दोनों का example पे सवाल आया हुआ है समझ में आए बिटा, समझ में आए कोई दिक्कत यहां तर, कुछ भी ऐसा जो दिक्कत है, पताईए कुछ भी ऐसा चल्ड़, बहुत बड़े बहुत बड़े चल्ड़, चल्ड़ आगे बड़, आगे बड़, आगे बड़ ज्यान देना खतम नहीं होता तुम लोगा न जो करार है, करिए चुक चापचा, ठीक है दिमाग अपना मत लगए, अपना दिमाग घर पर छोड़ के आए, ठीक है, जितना हम करा रहे है बस उतना की जिए, ठीक है तुमने तो कभी NCRT खोल के देखी नहीं नहीं कि तुमको पता होगा NCRT में क्या है क्या नहीं है फोल के देखे होते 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 बेबफूफ वाली बात नहीं कर रहे होते है इस किताब को लिखने में देड़ साल लगे है मुझे, ठीक है इस इस दा फंडा बॉक्स इस दा आइकॉनिक बुक आई वस वर्किंग उन फोर सेवरल तो यह बिट्स तुम लोग को मिल रहा है इसमें एक एक लाइन NCRT का ही है निचोडा हुआ है, बिल्कुल निचोड दिया गया NCRT और उसको डाल दिया गया PYQ टैगिंग के साथ ठीक है, तो इस इस दे बेस्ट तिंग डाइब तो अफर तो यू ठीक है, अब तुम बेवफूफ हो तो तुम्हारी मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ उसके लिए चली, बड़ी बड़ी, इसकी PDF आपको आपना वह बढ़ाओ, ठीक है, ठीक है, यहां मैं भी देख रहा हूँ ना, ब्लार नहीं होता, तुम्हारी रेश्यो वह बढ़ाओ, वीडियो सब्सक्राइब क्वालिटी है ना, दिख जाएगे, चली, आओ, आगे बढ़ता, लाइट की बात करते, दूसरा, ठीक है, हमने क्या कै देख लिया, हमने देख लिया, टेंपरेचर, हमने देख लिया, वाटर, ठीक है, टेंपरेचर के बाद, सेकेंड इको लोजिकल फैक्टर जो है, वाटर, चाल, बहुत बढ़ता, आई, लाइट is essential requirement for photosynthesis, इस पर सवाल आता है, जो हम अगले chapter में भी पढ़ेंगे, ठ तो light जो है इसका जो 50% of incident light यह अगले chapter में भी पढ़ेंगे 50% of incident light इसको हम कहते हैं पार क्या कहते हैं इसको इसको हम कहते हैं photosynthetically active radiation क्या कहते हैं इसको photosynthetically active radiation तो 50% जो होता है 50% जो है वो पार है इस पार का 2 से 10% plant absorb करता है for photosynthesis ठीक है तो light हमेशा optimum quantity में रहता है except for few organism जो समंदर के बहुत नीचे रहते हैं डीप हाइड्रो थर्मल वेंट जादा तोर और और ग्यानिजम में light एक बहुत important regulatory factor होता है ठीक है तो 50% क्या है 50% है पार इस पार का इस पार का टू टू टेन परसेंट ऑफ पार टू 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 टेन परसेंट ऑफ पार जो है इस यूजड बाइ है इस बांट्स for photosynthesis बहुत बढ बढ गए यह। धो कुछ ऑर्गयानिसम को छोड़के लाइट सबको easily मिल जाता है, कौन से organism जो hydrothermal events में नीचे रह रहे होंगे या जो जमीन के बहुत नीचे रह रहे होंगे, या जो पानी के बहुत नीचे रह रहे होंगे या जो चाओं में रह रहे होंगे, है ना shady plants, है ना तो जो shady plants होते हों उनकों स्कियोफाइट कहते हैं जो सन प्लांट सोते हैं हुं खेलियोफाइट के ठीक और क्या फोटो पीरियोडीजम इस औल्सों एन फीचर रिलेटेड टु लाइट हमने पढ़ा है फोटो भी रोडिजम प्लांट ग्रोथ हैं डवलोप्मेंट में है ना कि तुम्हारे लाइट के हिसाब से उसका फ्लावरिंग पीरियड डिसाइड होते है ठीक है सम एनिमल्स और बर्ट ऑल्सो डिपेंड ओन डेलाइट फॉर दियर माइगरेटी एन फोरेजिंग ठीक है यह भी आगया तुम्हारा तो यह आगया तीसरा एकोलोजिकली रेलेवेंट फैक्ट यह लिख लोग शेडी प्लांट इसको हम कहते हैं स्कीयोफाइट ठीक है और सन जो होता है है इसको हम लोग हीलोःओं थिक से थीक ठीक जैट बिल्कुत बिल्कुत यह था अगला जो फैक्टर एक इसको ल錢 स्वाइल स्वाइल कम्पोजिशन यहाद एक ना grain size and aggregation determines the water holding capacity of soil तो हमेशा या रखना जितना पतला grain size होगा ठीक है उतना water holding capacity जाता होगा जितना पतला grain size होगा उतना water holding capacity जाता होगा या रखेगा water holding capacity सबसे जाधा clay soil का होगा उसके बाद लोमी स्वाइल का होगा और सबसे कम जो है सैंड स्वाइल का होगा ठीक है? याद रखना, water holding capacity इस पे सवाल आता है stratification of lake बेटा, ecosystem पढ़ेंगे ठीक है? stratification littoral, libnative और यह ecosystem है, उसमें पढ़ेंगे ecosystem है, ठीक है? clear है यहाँ तक? यहाँ तक clear, यहाँ तक कुछ भी जो समझ में नहीं है बताएँ, यहाँ तक कुछ भी जो समझ में नहीं है चल, बहुत बड़ी, ठीक है तो यहाँ रखो benthic animals that live in deep water depends on the characteristics of sediment to survive, यह anxiety line है import यहाँ बहुत अमेज़, बहुत बड़ी